सुबह की भागम भाग में हमें समझ में ही नहीं आता है कि हम क्या नाश्ता बनाएँ, जो झटपट बन भी जाए और खाने में बहुत ही टेस्टी लगे। तो आज मैं आपको ऐसा ही नाश्ता शेयर करने जा रही हूँ, जिसे फ्रेंड्स बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं है, बहुत झटपट बन जाता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Aakriti ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा बाउल लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे दो कटोरी बेसन। तो आप कोई भी बेसन ले सकते हैं, चना का या फिर जो भी बेसन आप खाने में यूज करते हैं। और बेसन ऐड करने के बाद मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज का प्याज लिया है, जिसको मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। तो प्याज को भी हम बेसन में ऐड कर लेंगे फ्रेंड्स। और इसके बाद हम इसमें लहसुन और मिर्च ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर आठ मिर्च लिया है, इसको बारीक बारीक कट कर लिया है और एक चम्मच लहसुन लिया है, इसको मैंने अच्छी तरह से कूट लिया है। आप इसे कट करके भी डाल सकते हैं और अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप मिर्च बढ़ा के ले लीजिएगा। तो ये देखिए, मैंने लहसुन और मिर्च को भी इसमें डाल दिया है। लहसुन को क्रश करने से इसमें बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो मैं तो आपसे यही कहूँगी कि आप लहसुन को अच्छी तरह से क्रश कर लीजिएगा। और इसके बाद हम इसमें सब्जी मसाला ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर एक छोटा चम्मच सब्जी मसाला ऐड कर रही हूँ। और अब हम इसमें एक पिंच हल्दी डाल देंगे। इसके बाद हमें इसमें नमक ऐड करना है। तो मैं यहाँ पर दो छोटा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास बड़ा चम्मच है तो आप बड़े चम्मच से एक चम्मच ही डालिएगा या फिर अपने स्वाद अनुसार आप कम या ज़्यादा नमक ऐड कर सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हमें चलाते हुए अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास हींग है तो आप एक पिंच हींग भी इसमें डाल दीजिएगा, इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और हमारे पेट का डाइजेशन भी सही रहता है। पर मेरे पास हींग नहीं था तो मैं नहीं डाल रही हूँ। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम मिक्स करते जाएंगे, एक ही बार में हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो ये देखिए, हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स करना है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, ये नाश्ता हमारे घर पे बहुत बनता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो मैं तो यही कहूँगी कि फ्रेंड्स, आप एक बार अपने घर पे इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको भी ये नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा। बहुत झटपट बन जाता है और खाने में तो यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के मिक्स करते जाना है। एक ही बार में हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो हमारा बैटर बहुत ही पतला बन जाएगा। बिल्कुल जैसे हम केक बनाने के लिए बैटर तैयार करते हैं, उसी तरह से हमें इसका बैटर भी तैयार करना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के। और फ्रेंड्स, ऐसे ही मैंने बहुत सारी डिफरेंट और यूनिक नाश्ते की रेसिपी अपने चैनल पे अपलोड कर रखी है, तो अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। सुई और धागे से बनाए एकदम डिफरेंट और यूनिक नाश्ता, ये वीडियो भी मैंने अपने चैनल पे हाल ही में अपलोड कर रखा है, तो आप इस नाश्ते को भी ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। सुई धागे वाला नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगा।
और ऐसे ही डिफरेंट रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बैटर हमारा बनके रेडी हो चुका है। बिल्कुल ऐसे ही बैटर बनाना है हमें। तो चलिए हम अपने तवे की तरफ़ चलते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने पैन रख दिया है गर्म होने के लिए, तो आप इसकी जगह पे तवा या पैन कुछ भी ले सकते हैं। और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। जैसे ही हमारा पैन गर्म हो जाएगा, हम इसमें दो चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। तो अगर आप सरसों का तेल खाने में नहीं यूज करते हैं तो आप इसकी जगह पे कोई भी तेल ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सरसों का तेल डाला है, तो इसमें थोड़ा सा स्मेल रहता है। तो फ्रेंड्स, हम इसको थोड़ा सा गर्म कर लेंगे ताकि इसमें का स्मेल ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे तेल से हल्का हल्का सा धुआँ सा उठ रहा है, यानी कि हमारे तेल का जो स्मेल है ख़त्म हो गया है। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इस तरह से हमें बैटर को डालना है। बिल्कुल पतला करना है, हम इसको बहुत मोटा नहीं करना है इस तरह से। तो आप जितना भी बड़ा छोटा करना चाहते हैं कर सकते हैं। इसको पलटने में कोई भी दिक्कत नहीं होती है, बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं होती है, बहुत ही परफेक्ट बनता है ये। तो इस तरह से हमें चारों तरफ फैला देना है फ्रेंड्स और दो मिनट तक हम इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको दो मिनट पका लिया है और ये नीचे की तरफ से कितना अच्छा पक चुका है। तो हम इसका साइड धीरे धीरे इस तरह से छुड़ा लेंगे और इसका साइड छुड़ाने के बाद फ्रेंड्स हम इसको पलट देंगे तो बहुत ही ईजिली ये पलट जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं होता है। आप अगर पहली बार भी बना रहे हैं तो भी आपसे ये परफेक्ट बनने वाला है। और लो फ्लेम पे हम इस साइड भी दो मिनट तक पका लेंगे फ्रेंड्स। और दो मिनट इसे पकाने के बाद हम फिर से इसे पलट देंगे। तो फ्रेंड्स, अलटते पलटते हमें इसे गोल्डन कलर का कर लेना है अच्छी तरह से, ताकि ये दोनों तरफ से क्रिस्पी हो जाएं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पलटते पलटते हमारा नाश्ता बन के रेडी हो चुका है। तो आप इसे चाहें तो ट्रायंगल शेप में कट करके सर्व कर सकते हैं या फिर इसे ऐसे ही पराठा जैसे मोड़ के भी सर्व कर सकते हैं, या फिर आपके घर पे मेहमान आए हैं तो आप इसको और भी अच्छा दिखाना चाहते हैं तो आपको इस तरह की कटोरी ले लेना है। बिल्कुल इस तरह की बारी वाली रहनी चाहिए और इस तरह से रख के हम गोल गोल शेप में कट कर देंगे। ऐसा कट करने से देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। आपके मेहमानों को तो ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो आप किसी भी चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं अपने मेहमानों को, और आपके मेहमान आपसे ज़रूर पूछेंगे कि ये नाश्ता आपने कैसे बनाया है। तो एक बार में जितना नाश्ता कट सके आप इसे कट कर लीजिएगा। तो ये देखिए मेरा यहाँ पर दो ही कट हुआ है और इसको पलट के इस साइड से भी हम कट कर लेंगे ताकि ईजिली हमारा नाश्ता कट जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता कट चुका है। तो हम इसका एक्स्ट्रा पार्ट निकाल देंगे, इसे हम खा लेंगे और ये जो हमारा प्यारा सा नाश्ता है ये खाएंगे हमारे प्यारे से मेहमान।
तो फ्रेंड्स, आप इसे किसी भी चटनी के साथ खाइए या फिर किसी भी चटनी के साथ अपने मेहमानों को सर्व करिए। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैंने यहाँ पर चटनी नहीं रखा है, हम इसको ऐसे ही खाएँगे। अगर आप चटनी के साथ खाते हैं तो चटनी के साथ ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और अगर आप मेहमानों को सर्व कर रहे हैं तो आप चटनी के साथ ज़रूर सर्व करिएगा, चटनी आपके नाश्ते को और भी चार चाँद लगा देगा। और फ्रेंड्स, आपने देखा ही कि इसे बनाने में कोई भी झंझट नहीं है, बहुत ही झटपट ये बन के तैयार हो जाता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपकी फैमिली को, आपके मेहमानों को ये बहुत पसंद आएगा। और मैं आपको एक बार फिर से याद दिला दूँ, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो और ऐसे ही डिफरेंट और यूनिक रेसिपी आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और Aakriti ki rasoi को अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।